गुद मॉर्निंग वेस्टीरियन्स मैं शीवम सिंगल एग्री ट्रेनर स्वागत करता हूँ आप सबी लोगों का वेस्टीज क्रिशी ग्यान के 38 अपिसोड में powered by वेस्टीज एग्री हमने पिछले पार्ट में गन्य की फसल से स्टार्टिंग की थी और आज हम उसी को आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं गन्य की फसल इंडिया की में कमर्शल क्रॉप तो है ही और इस क्रॉप के ऊपर लगबग 2.8 लाक फार्मर्स लगबग 3 लाक फार्मर्स डायरेक्टली इससे जुड़े हुए हैं जो कि गन्य की फसल को करता हैं आज हम पार्ट नंबर 2 की बात करने जा रहे हैं जो कि है सीट ट्रीटमेंट बीज उपचार हम इसको कह सकते हैं गन्य की फसल में जो बीजो का मैटरियल रहता है उसको हम सेट्स भी बोल सकते हैं जब हम बीज लगाते हैं तो लगाने से पहले हम लोग वेस्टीज के एग्री प्रोडट्स के साथ बीज उपचार कर सकते हैं बीज उपचार करने के लिए हम Westid Agri Humic का परियोग कर सकते हैं। Westid Agri Humic की डोज 5 ml प्रती लिटर रहती है। उसका solution बना के हम बीज उपचार के लिए परियोग कर सकते हैं। Agri Humic से बीज उपचार करने के बाद हमें गन्य की गुवाई के बाद जो ग्रोथ मिलती है। ग्रोथ बहुत अच्छी प्राप्त होती है और जड़ो का विकास भी बहुत अच्छी से होता है। दूसरा प्रोड़क्ट जो हम गन्य के सीट ट्रीटमेंट के लिए परियोग कर सकते हैं वो है वेस्टी एग्री प्रोटेक्ट। इसकी मातरा भी 5-10 ग्राम प्रती लिटर के अकॉर्डिंग रहती है। solution बना के इससे भी हम बीज उपचार कर सकते हैं। और यह हमारी फसल को फफोन जनित रोगों से बचाने का काम करता है। I hope आप लोगों को यह टिप पसंद आई होगी। आपके आसपास जहां भी गन्ने की फसल हो रही है आप इस टिप का शेयर करके आप अपने बीजिनेस को बढ़ाने में भरपूर फायदा उठा सकते हैं। अगले एपिसोड में हम लोग फिर मिलेंगे इसी प्रकाय की भरपूर इंफोर्मेशन के साथ जूड़े रहीएगा अमरे साथ मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में एपिसोड नमबर 39 में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू एरी मच एंड विश्यू वेल्ट। है कि अओग को एंड यू जय सब्सक्राइब को एंड विश्यूर अड़ थैंक वेल्ट।